जय हिंद दोस्तों। दोस्तों देखिए, आज हम लोग SSC JE का स्टैटिक GK का सॉल्व कर रहे हैं, जो कि प्रीवियस ईयर पेपर है और ये आज का पेपर है 22 जनवरी 2018 का Evening shift का, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपके सेशन बहुत पसंद आएगा, लेकिन वीडियो में आप लास्ट तक रहिएगा। मिक्स क्वेश्चन है, मिसलेनियस टाइप के क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है इस, इस टॉपिक पे, ठीक है, इस प्रीवियस ईयर पेपर में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है, आय और व्यय लेखा होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आय व्यय लेखा, ठीक है। देखिए नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं और इन चार ऑप्शन में से एक सही है, जिसका जो ऑप्शन सी सही है, आय व्यय लेखा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, वस्तु या उत्पाद विभेद किस बाजार में पाया जाता है? वस्तु या उत्पाद विभेद किस बाजार में पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, अपूर्ण प्रतियोगी बाजार, ठीक है, अपूर्ण प्रतियोगी बाजार सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में पहली बार वैज्ञानिक तरीके से राष्ट्रीय आय की गणना करने वाले अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, बताइएंगे, चार ऑप्शन है, जिसका सही आंसर है वी के आर वी राव, ठीक है, V K R V Rao, option B is correct. अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन केंद्र सरकार की गैर योजना व्यय का अंग नहीं है? बताएंगे आप लोग, इनमें से कौन केंद्र सरकार के गैर योजना व्यय का अंग नहीं है? बताएंगे दोस्तों। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, विद्युतीकरण पर खर्च, ठीक है, विद्युतीकरण पर खर्च। अगला प्रश्न देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार 2001 से 2011 के दशक में भारत की जनसंख्या वृद्धि दर प्रतिशत थी, ठीक है, बताएंगे। तो सही आंसर है सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत, ऑप्शन बी इज करेक्ट, ठीक है भाई, ऑप्शन बी इज करेक्ट, सत्रह दशमलव छः चार। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान की संकल्पना का उद्भव सर्वप्रथम निम्नलिखित में से किस देश में हुआ? तो बताएंगे आप लोग। सबसे पहले दोस्तों ब्रिटेन में हुआ था, ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 11, जो कि ये भाग दो है, मौलिक, ये आपका नागरिकता संबंधित है, भाग दो, ठीक है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 11। इसी के तहत भारत को, भारत के संविधान के तहत कानून बनाने का अधिकार प्राप्त है और वो भी गृह मंत्रालय को। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपातकाल की उद्घोषणा का अधिकार नहीं हो सकता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आंतरिक अशांति। ठीक है, आंतरिक अशांति। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान का सौवां संशोधन प्रदान करता है। बताएंगे आप लोग, काफी अच्छा क्वेश्चन है। भारतीय संविधान का सौवां संशोधन प्रदान करता है। तो ये दोस्तों ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत द्वारा, भारत द्वारा, ठीक है, भारत द्वारा क्षेत्रों को प्राप्त करना और बांग्लादेश में कुछ क्षेत्रों का हस्तांतरण करना, ये ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? बताएंगे आप लोग, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, राष्ट्रीय महिला आयोग। ठीक है दोस्तों, मजा आ रहा है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक तो जरूर करिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा बौद्ध ग्रंथ 16 महाजनपदों का उल्लेख करता है? जिसका सही आंसर है अंगुत्तर निकाय। बौद्ध ग्रंथ है ये अंगुत्तर निकाय, इसी ग्रंथ में 16 महाजनपद का उल्लेख है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, छठी शताब्दी, अगला प्रश्न है, छठी शताब्दी के शुरुआत में भारत की यात्रा पर आने वाले चीनी तीर्थयात्री थे, कौन थे? तो ये हो गया सही ऑप्शन, ऑप्शन सी सुंग यून थे। ठीक है, सुंग यून। अगला प्रश्न देखते हैं, इल्तुतमिश के शासनकाल में सल्तनत की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो इसका दोस्तों सही ऑप्शन हो जाएगा दिल्ली। ठीक है, जो दिल्ली सल्तनत के जो सबसे पहले जो नींव रखने वाले थे तो वो थे आपके कुतुबुद्दीन ऐबक, उन्होंने लाहौर को बनाया था, लेकिन इल्तुतमिश जब वो शासन संभालते हैं तो इन्होंने अपनी राजधानी दिल्ली को बनाया। ठीक है, सही ऑप्शन हो जाएगा दिल्ली। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान हुए असहयोग आंदोलन की परिकल्पना में शामिल नहीं था। तो क्या शामिल नहीं था? तो आप लोग यहाँ पे ध्यान देंगे कि देखिए प्रशासनिक सेवाओं का अब बहिष्कार भी किया गया था इस संग्राम में, विदेशी सेवाओं का भी बहिष्कार किया गया था, ब्रिटिश उपाधियों का परित्याग भी किया, किया गया था, जो कि हमारे भारतीय लोगों को ब्रिटिश की तरफ से उपाधियां दी गई थी उनको भी लोगों ने त्याग दिया था। तो क्या इसमें नहीं हुआ था? तो हिंसा नहीं हुआ था, था आम दंगे या हिंसा। तो सही आंसर हो जाएगा आम दंगे हिंसा। ठीक है, ये शामिल नहीं था। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक सत्याग्रह में भाग लिया? तो दोस्तों सही ऑप्शन हो जाएगा सभी विकल्प सही हैं। सरोजनी नायडू ने भी भाग लिया था और राजकुमारी अमृत कौर ने भी और चट्टोपाध्याय कमला देवी ने भी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक भूमिगत जल क्रिया का परिणाम नहीं है? अच्छा क्वेश्चन है, बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक भूमिगत जल क्रिया का परिणाम नहीं है, बताएंगे आप लोग। तो चार ऑप्शन है fjord, sink hole, stalactite, stalagmite, बताएंगे। तो ऑप्शन ए इसका सही है फियोर्ड। ठीक है, सही ऑप्शन है फियोर्ड। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित किस देश में ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल स्थित है? काफ़ी आसान क्वेश्चन है, इस पर ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा। तो सही ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल स्थित है। अब विक्टोरिया झील की बात किया जाएगा तो वो अफ्रीका महाद्वीप में है। अगला प्रश्न देखते हैं, युवावस्था में नदी अपरदन का एक विशिष्ट लक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दोस्तों सही ऑप्शन हो जाएगा गाद। जब नदी जब युवावस्था में होती है, ठीक है, नदी जब युवावस्था में होती है तो इसमें एक लक्षण है गाद, यानी नदियों के धारा के कारण जो पहाड़े जो काट दी जाती हैं, कट जाती हैं काफ़ी सुराग में गहरी एकदम, तो उसी को गार्ज कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमा म्यांमार के साथ नहीं लगती? तो दोस्तों देखिए इसमें असम की सीमा म्यांमार के साथ नहीं लगती है। ठीक है, असम हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं, भवानी सागर बांध या लोअर भवानी बांध किस राज्य में स्थित है? तो ये दोस्तों सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। ये भवानी भवानी सागर बांध या लोअर भवानी बांध ये दोस्तों तमिलनाडु में है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न नहीं है। और दोस्तों इसके बाकी जो क्वेश्चन कुछ बचे हैं Evening shift के ही, उसको हम नेक्स्ट पार्ट टू में ऐड करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपका एक भी क्वेश्चन छूट ना पाए। SSC JE में जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे प्रीवियसली। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि सेशन आपको बहुत पसंद आया होगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक लाइक करना है, दोस्तों के पास share करना है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करना है तथा बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है। इसी के साथ आज का प्रश्न है, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। साथ ही मैं आपको ये बता दूं दोस्तों कि इंडियन Geography का भी लेक्चर मैंने स्टार्ट किया हुआ है। काफ़ी अच्छे ट्रिक के सहायता से मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे तरीकों से और ट्रिक के माध्यम से सब कुछ याद कराने का प्रयास किया है। तो उस दोस्तों में मेरे प्लेलिस्ट में जा करके इंडियन Geography को जरूर देखिए। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।